Hello everyone, House of LEGAL STUDIES में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम की डिटेल्स को। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सब डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। स्टार्ट करते हैं एलिजिबिलिटी के साथ। तो ऑल इंडिया बार एग्जाम को देने के लिए थ्री इयर्स या फाइव इयर्स लॉ डिग्री होनी चाहिए। इसके साथ स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट कंपलसरी है। अगर ये दो क्वालिफिकेशन है तो आप ऑल इंडिया बार एग्जाम दे सकते हैं। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की बात करें तो Bar Council of India ने 31 जनवरी 2017 को कंफर्म किया था कि अटेम्प्ट्स की कोई लिमिट नहीं है, आप कितने भी अटेम्प्ट दे सकते हैं जब तक आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर लेते। यह एक ओपन बुक एग्जाम है जिसमें आप books, bare acts, printed notes, hand written notes या कोई भी प्रिंटेड मटेरियल ले जा सकते हैं। Mobile, digital watch, laptop exam hall में ले जाना मना है। पासिंग मार्क्स की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 40% मार्क्स यानी 100 में से 40 नंबर लाना ज़रूरी है। एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 35% मार्क्स पासिंग है। क्वेश्चन पेपर के लैंग्वेज की बात करें तो इस एग्ज़ाम को आप 11 लैंग्वेजेस में से किसी एक लैंग्वेज में दे सकते हैं। जब आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल करते हैं तो लैंग्वेज का ऑप्शन तभी सेलेक्ट करना होता है। जो लैंग्वेज आप सेलेक्ट करते हैं उसी लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर आता है। जो 11 लैंग्वेजेस हैं उसमें हिंदी, इंग्लिश, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मराठी, बंगाली, गुजराती, उड़िया, असामीज़ और पंजाबी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें कैंडिडेट्स को कंफ्यूजन रहती है, अगर आपने स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट कराया है और आपके दो साल एक्सपायर हो गए हैं, क्योंकि इनरोलमेंट सर्टिफिकेट की वैलिडिटी दो साल होती है, तो क्या आप एग्ज़ाम देने के लिए अभी भी एलिजिबल हैं? इस पॉइंट पे Bar Council of India ने 31 जनवरी 2017 को क्लेरिफाई किया था कि दो साल एक्सपायर होने के बाद आप एज एन एडवोकेट प्रैक्टिस नहीं कर सकते, लेकिन आप ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल हैं और आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं। All India bar exam qualify करने के बाद COP certificate of practice Bar Council of India issue करता है, जिससे आप India के किसी भी स्टेट की किसी कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन एग्ज़ाम से पहले आप जिस स्टेट बार काउंसिल में प्रोविजनली इनरोल हैं उसी स्टेट की कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं। LLB final year students eligible नहीं होते। एलएलबी डिग्री होने के साथ किसी भी स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट कंपलसरी होता है, क्योंकि फॉर्म में इनरोलमेंट नंबर भरना होता है। इस एग्ज़ाम के लिए कोई मैक्सिमम एज लिमिट नहीं है।
कोई कैंडिडेट जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड एम्प्लॉय है एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल होता है। फ़ीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए पैंतीस सौ साठ रुपये और एसटी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए पच्चीस सौ साठ रुपये है। ये एग्ज़ाम साल में दो बार कराया जाता है। एग्ज़ाम पैटर्न को देखें तो टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं और एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है। कोई नेगेटिव मार्किंग का प्रोविज़न नहीं है। आप कोशिश करें कि पूरा क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करें। इस एग्ज़ाम के लिए टिप्स, कैसे एग्ज़ाम को क्वालिफाई करें और साथ ही सिलेबस ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड किया हुआ है। आप AIBE EXAM की प्लेलिस्ट में से देख सकते हैं। एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना या रिज़ल्ट को देखने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट ही यूज़ करें। ऑफिशियल वेबसाइट है www.allindiabarexamination.com। जितने भी पॉसिबल डाउट हो सकते हैं वो एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching. Please video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की टाइमली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।